जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। तो भैया कल गाजे बजाए धूम धड़ाके के साथ में सनी पाजी की gadar 2 रिलीज़ हो गई। अब gadar 2 की रिलीज़ का इंतज़ार तो देखिए काफ़ी लोगों का था। तो ऐसे में सबसे बड़ी बात यह है कि जब इनकी मूवी रिलीज़ हुई तब लोगों के मन में एक डर था कि यार ये मूवी क्या वाकई में अपनी एक्सपेक्टेशंस के ऊपर खरी उतर पाएगी। और यकीन मानिए ये मूवी बिल्कुल खरी उतरी है, क्योंकि अब देखिए जब कोई मूवी मास को टारगेट करके बन रही है तो ऑब्वियस सी बात है उस मूवी का काम है उसी मास को अच्छे से टारगेट करना और उन सभी का एंटरटेनमेंट करना। और अगर ये करने में वो मूवी सफल हो रही है तो मूवी अच्छी है, सिंपल सी बात है। तो भाई यहाँ पर gadar 2 ने कुछ ऐसा ही किया है। यहाँ पर बस मैं आप लोगों को ये कहूँगा कि आप गदर को इमेजिन करके मत जाइएगा। गदर एक बहुत ही बढ़िया कल्ट क्लासिक मूवी थी, ये उसका एक सेकेंड पार्ट बनाने का प्रयास है और अच्छा खासा प्रयास है, लेकिन हाँ हम इसको एक क्लासिक या फिर कल्ट क्लासिक मूवी की श्रेणी में अभी हाल फिलहाल तो नहीं डाल सकते। अब क्या होता है, इस प्रकार की जो मूवीज़ होती है ना, इस प्रकार की मूवीज़ की जो रिपीटेटिव वैल्यू होती है वो काफ़ी अच्छी होती है। मतलब कि जब टीवी पर ये मूवीज़ दिखाई जाती हैं तो इनको लोग बार-बार देखना पसंद करते हैं। सूर्यवंशम, सूर्यवंशम की कोई कितनी ही बुराई कर ले, मतलब अमिताभ बच्चन साहब की जो ये मूवी है उसके ऊपर कितने मीम्स बनते हैं हम देखते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी अगर वो लगातार चल रही है तो उसका कारण ये है कि लोग उसको देखते हैं, मैक्स को टीआरपी मिलती है उस टाइम पर, ठीक है। अब ऐसे में अगर हम बात करें सनी पाजी की gadar 2 की, तो भाई देखिए कई लोगों ने इस मूवी को बताया कि यार ये मूवी उतनी अच्छी थी नहीं। इवन हमारे भी जो एडिटर साहब इस मूवी को देखने के लिए गए थे उनको भी ये मूवी उतनी पसंद नहीं आई। लेकिन देखिए क्या है, उन्होंने भी ये चीज़ बोली कि यार ये मूवी मास सेंट्रिक मूवी है, तो ऐसे में मास को अगर ये मूवी पसंद आ रही है तो ये मूवी वाकई में अच्छी है। अब यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि सनी देओल की इस मूवी को लेकर जो सिंगल स्क्रीन्स थे वहाँ पर एक बहुत बड़ा क्रेज़ था। वहाँ पर क्रेज़ था कि नहीं यार ये मूवी को हमको देखना है और ऐसा करना है वैसा करना है। ऐसे में जब हम लोग एडवांस बुकिंग की बात कर रहे थे तब एडवांस बुकिंग आखिरी मोमेंट पर आ गई थी करीब 17-18 करोड़ के ऊपर पहले दिन की। तो एक अंदाज़ा तो था कि भाई बड़ी ओपनिंग लेने वाली है मूवी, लेकिन कहीं ना कहीं एक डर भी था कि यार ऐसा ना हो कि ये मूवी अगले दिन के लिए बैठ जाए, मतलब आज शनिवार के लिए मूवी बैठ जाए। आप यकीन नहीं मानेंगे ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। 17-18 करोड़ रुपए की एडवांस बुकिंग लेने वाली मूवी जिसके को लेकर प्रेडिक्शंस थे कि ये 25 से 35 करोड़ के बीच के ब्रैकेट में पैसा कमा सकती है, उसने उस मार्क को भी तोड़ दिया। सनी पाजी की ये मूवी जाकर बैठी है सीधे 40 करोड़ के मार्क पर। पहले दिन कोई मूवी इतना कमाए ये बहुत बड़ी बात होती है। और बॉलीवुड की कई सारी मूवीज़ तो 40 करोड़ के अंदर अपना लाइफ टाइम कलेक्शन ख़त्म कर दे रही हैं आज की तारीख में। इतनी घटिया रनिंग चल रही है आजकल बॉलीवुड की मूवीज़ की। ऐसे में एक gadar 2 जैसी मूवी आती है और 40 करोड़ रुपए पहले दिन का ओपनिंग मार्क लगाती है, तो आप ज़रा खुद अंदाज़ा लगाइए कि क्या तबाही मचाएगी ये मूवी। पहले दिन इतना कलेक्शन हुआ है, और ये भी कलेक्शन जो मैं आपको बता रहा हूँ ना, ये रफ डेटा है, ये फाइनल डेटा नहीं है। मतलब कि ये एक बता दिया गया कि यार 40 करोड़ के लगभग लगभग इसने पहले दिन कमाया है, इसमें अभी कलेक्शन ऊपर भी जा सकता है, वो भी मैं आपको बताऊंगा। लेकिन अभी इस समय इसके आज के भी प्रेडिक्शन सामने आ गए, मतलब दूसरे दिन ये मूवी कितना कलेक्शन करेगी वो भी निकल कर सामने आ गया। अब दूसरे दिन की अगर हम कलेक्शन की बात करें तो इसका जो एक रफ डेटा बताया जा रहा है वो फिलहाल 45 करोड़ का बताया जा रहा है।
और मैं आपको यकीन दिला दूं कि ये जो प्रेडिक्शंस होते हैं ना, ये अधिकतर गलत नहीं होते। आप ज़रा सोचिए, gadar 2 जैसी मूवी 45 करोड़ रुपए आके दूसरे दिन कमाती है, दो दिनों में 85 करोड़ का कलेक्शन निकालती है। करण जौहर, संजय लीला भंसाली, इन सबकी मूवी जो थी ना, सौ सवा सौ करोड़ के आसपास आकर डेड हो जाती है। वहाँ पर सनी देओल की एक मूवी आती है जो कि मास सेंट्रिक मूवी है, ऐसे लोगों के लिए बनाई गई मूवी है जिनको कि हमारा बॉलीवुड कुछ समझता ही नहीं है। वो मानता है इनके लिए कौन मूवीज़ बनाएगा, इसीलिए गहराइयाँ जैसी मूवीज़ बनती हैं। वहाँ पर सनी देओल इस तरह की मूवी लेकर आते हैं और बताते हैं कि नहीं, असली हिंदुस्तान को यही सिनेमा पसंद है। सबसे बड़ी बात, इस मूवी में पाकिस्तान में हिंदुओं की जो हालत है ना, उस पर भी उतनी ही तीव्र गति से प्रकाश डाला गया है। मतलब मुझे नहीं लगता कि पाकिस्तान के लोग इस बारे में कुछ भी कह पाएंगे, लेकिन यकीन मानिए gadar 2 में जो हालत पाकिस्तान में हिंदुओं की दिखाई गई है ना, वो वाकई में देखने लायक है। अगर आप एक हिंदुस्तानी हैं तो आपको ये मूवी जाकर ज़रूर देखनी चाहिए, जिससे कि आपके मन में यदि कभी-कभी सहानुभूति जागती है पाकिस्तान के लिए, या कभी-कभी आपके दिल में द्वेष जागता है मोदी सरकार के लिए कि ये लोग पाकिस्तान से बात क्यों नहीं कर रहे हैं, आपको समझ में आएगा बात ना करने का कारण क्या है। दरअसल जिनके हाथ खून से रंगे होते हैं उनके साथ टेबल पर बैठकर डिनर नहीं किया जाता। इस बात को हमें समझना पड़ेगा। तो भाई पहले दिन का कलेक्शन निकाला है गदर ने करीब 40 करोड़ का, और दूसरे दिन का कलेक्शन जा रहा है 45 करोड़ पे। क्या कहना है आपका इस बारे में, कमेंट सेक्शन में जाकर बताइएगा। मेरे स्टूडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।